नमस्कार सातियों गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें हुआँ डाल देती हैं लेकिन नाइट्रोजन नई डाल दे नाइट्रोजन कि यूरिया हम्हें डालने चाहिए ले ब में यूरिया के साथ है जो दिश्री ने हम ने पेस जमीन के अन्दर पानी के साथ में दे नुद्स वहां गड़ी वहां गिर गई वह जड़े की तक नहीं पहुंच पाईगी तो इसलिए कि है अगर डीएपी की आप या तो जो नेनो डीएपी आती है लिक्विड में उसकी सप्रे करकर आप डीएपी की जो कमी है वो पूरी कर सकते हो पासवर्स की कमी है वो पूरी हो जाएगी लेकिन जमीन में डालने से वो क्या जान डल गया वहीं ही रहता है या तो जड़ उस तक पहुंचनी चाहिए फिर ही वो पूर्दे को मिलेगा वरनों वो उसी जमीन में ही पड़ा रहेगा अगर खेत के पूरे खेत के अंदर जो निच्चे के जो पत्ते पीड़ी हैं गेम के अंदर तो नाइट्रोजन की कमी के कारण होते हैं जो निच्चे के पत्ते पीड़ी होते हैं तो उसकी कमी के लिए क्या अगर हम पाणी के साथ में योडिया डाल देते हैं नाइट्रोजन की पूरती हो जाती है यह हम इसकी सप्रे भी कर सकते हैं तो उससे भी नाइट्रोजन की पूर अगर घ्यूं के पत्ते बूरे रंग के पीले हो रहे हैं बूरे हो तो उसके पोटास के कमी होती है तो पोटास जो बैसल हो जाली है तो उसके कमी के कारण भी यह सा होता है पोटास की कमी के लिए क्या हमें इसमें एक किलो पोटास है वो सो लिटर पानी के अंदर गोल कर और इसकी सपरे करते हैं तो इससे भी पोटास की कमी है जो पूरी हो जाती है इसके बाद की जो पिली ऊपर जो टिप होती है इसकी वह भी पिली होने स्टार्ट हो जाती है करूँ करण की तो इसके क्या है वह जो धुंद आती है ज्यादा है उटे अंप्रेचर लो हो जाता है उसकी वज़े से क्या है करना की उपरी जो सते होती है टीप वह वाइट सी और इस तरह पिली होने स्टार्ट हो जाती है तो उसके क्या है लोए की कमी आ जाती है लोए की यानि फैरस की तो इसमें फैरस की कमी हो जाती है तो इसमें क्या मेगनीज होती है एक मेगनीज होती है एक मेगनीज होती है तो इसके मेगनीज की सप्रे करने से क्या हो त्यार हो जाती है और पत्ता बीच में साइडों में से और उपर से जलना स्टार्ट होता है वो कई बार के नमक के मातर होती है जमीन में या क्वे का पानि लगा जाते हैं नम कीen उसकी वज़ए से भी जलना स्टार्ट हो जाता है भीडिनेजी सप्रेख कर सकते हैं और अर इसके बλαब इन जो सभी द्वाईय मतायै में ने इनको एक साथ नहीं करना है इनको अलग-अलग सप्रे करनी है एक साथ इनका वो बजार से आती है यह एनपी के है तो वो कॉमिनेशन बना के आती है तो उनको आप कर सकते हो लेकिन जो अलग अलग करनी पड़ेगी इनको एक साथ में नहीं कर सकते है तो मेगनीज की कमी है तो इसके जो बीच का जो पता होता है वो किया इस बाली को पकड़ लेता है और उसके लिए क्या मेगनीज सल्फेट की सप्रे करने चाहिए हमें और इसके जो बाल निकल जाती है इसके बाद में यूरिया डियेपी किसी भी बरकार की जो खात है वो नहीं डालने चाहिए अगर उसमें आपके पसल में कोई कमी दिकाई दे रही है तो आप उसकी सप्रे कर सकते हो अगर उसमें आप यूरिया या डियेपी डालोगे तो वो क्या पसल कच्ची होगे गिरने के जान से बढ़ जाएंगे उसके गिरेगी तो तो पाद दिन कटेगा ही कटेगा तो इसलिए कि बाली जब तक बाली निकलने स्टार्ट हो जाएंगे उसके बाद कोई भी डोज ना डाले किसे भी परकार गी उसके बाद अगर आपको कमी दिखाई दे पसल में तो के उससे पर ही करें